संसार दो रंगी है, द्वंद्वमय है, क्योंकि संसार का स्वरूप ही ऐसा है, ऊपर से उजला, भीतर से मैला। जैसा यहाँ दिखता है वैसा होता नहीं है। इसलिए जो दिखता है वह मैं नहीं हूँ, जो देखता है वह मैं आत्मा हूँ। ऐसा मानो, सुख का एहसास करो। महारानी सूर्यकांता को राजा प्रदेशी पहले प्रिय, इष्ट और वल्लभ लगता था, मगर आज अप्रिय, अरोचक, अकुशल एवं अवांछनीय महसूस हो रहा है। इसलिए वह सोचती है, इस राजमहल में मेरी उपेक्षा हो रही है, मुझे घृणा की दृष्टि से देखा जा रहा है, या राजा प्रदेशी के लिए मैं अब घृणास्पद हो गई हूँ। वस्तुतः सूर्यकांता महारानी का मन अनेक आशंकाओं से घिरा हुआ है। उसका हृदय पापमय है। वह सोचती है, राजा प्रदेशी मेरे योग्य नहीं है, राज्य की स्थितियां शिथिल है, तो कोई राजा आक्रमण करके राज्य न छीन ले, फिर मुझे भी पराधीनता का जीवन जीना पड़ेगा। इस कारण उसकी कुमति षड्यंत्रों में उलझी हुई है। यह कैसी विडंबना है। राजा प्रदेशी की सात्विकता, सदाचार, त्याग और वैराग्य एवं आत्म साधना को वह अपनी उपेक्षा मान रही है। क्या सचमुच संसार का स्वरूप ही ऐसा है? क्या यहाँ प्रेम भी स्वार्थ के गोद में पलता है? प्रियता सदा प्रियता रूप क्यों नहीं रहती? भीतर की द्वेष बुद्धि भी कैसे प्रेम का चोगा पहनकर चाल चलती है? वह महारानी सूर्यकांता ने राजा प्रदेशी के पास आकर कहा, हे प्राणनाथ, आपके जीवन में ऐसा सकारात्मक हितकारी परिवर्तन देखकर मुझे बेहद खुशी होती है। प्रारंभ में तो मुझे अटपटा लगा, मगर अब मैं भी संभल गई हूँ। इसलिए आप अभी भी मुझे उतने ही प्रिय लगते हो। अब आप आस्तिक हो गए तो आपके आत्मकल्याणी वचन चंदन की भांति शीतल लगते हैं। सचमुच आपकी यह योग वृत्ति देखकर हृदय उल्लास से भर जाता है। हे सदाचार की मूरत, जब मैं प्रजा से ऐसा सुनती हूँ कि हमारा राजा करुणावान हो गया तो कर्णप्रिय लगता है। स्वामी, पहले आप आंख उठाकर सीना तान कर चलते थे, अब नीची निगाह से विवेक पूर्वक चलते हो, इसलिए मुझे आपके दया भाव पर भरोसा पड़ गया है। आप अपने ही सन्मुख रहना चाहते हैं। मुझे आपकी धार्मिकता से कोई शिकायत नहीं। मैं आपसे प्रसन्न हूँ और निश्चिंत भी हूँ। यह कैसी बहुरंगी चाल है। इसी कारण ज्ञानियों ने कहा, संसार का नाम ही दुख है। यहाँ शत्रु हो या मित्र, सर्वत्र आघात ही मिलता है। अंतर मात्र इतना है, शत्रु द्वारा फेंका गया पत्थर इतना आघात नहीं पहुंचाता, किंतु प्रिय व्यक्ति के द्वारा फेंका गया फूल भी घाव कर देता है। संसार में संबंधों के पुष्प से सहयोग की सुवास निकल जाने से वे संबंध निष्प्राण पत्थर बन जाते हैं। महारानी सूर्यकांता सफल धर्मपत्नी नहीं बन पाई। उसने अपने निजी स्वार्थ को इतना ऊंचा दर्जा दिया कि पत्नी के सहयोग धर्म को भी भुला दिया। जिह्वा पर मधुरता, हृदय में कपट, यह कैसी भयंकर कुटिलता है। आखिर उसने अपनी योजना सूर्यकांत कुमार के सन्मुख रखने का निर्णय ले लिया और सूर्यकांत कुमार को बुलाकर कहा, प्रिय पुत्र, मैंने पुरजोर यथोचित योजना बना ली है एवं तुम्हारे लिए योग्य उपाय भी सोच लिया है। तुमने मुझे कहा था, जब मैं उपाय बताऊं तब तुम राज्य को संभाल लोगे। बेटा, बात ही ऐसी है जो न कही जा सकती है, न सही जा सकती है। कहने में संकोच होता है, जबान अटक जाती है, समझ नहीं आता ऐसी अप्रिय अनिष्ट बात कैसे मैं अपने मुख से तुम्हें कहूँ। बात ही कुछ ऐसी है जिसकी तुम तो क्या, मैं भी कुछ कल्पना नहीं कर सकती। शायद यह बात स्वप्न में भी कोई नहीं कह सकता। बेटा, सच कहती हूँ, तुम्हें सुनने में भी बहुत कष्ट होगा। क्या तुम्हारी माता कभी ऐसा भी तुम्हें कह सकती है? मगर इस समय एकमात्र यही उपाय जचता है। तुम अपने पिताश्री की हत्या कर दो और पूरी राज्य की बागडोर संभाल लो। यदि तुम ऐसा नहीं कर सकते तो मैं उनकी हत्या कर दूंगी। तुम राज्य को संभालने का मुझे वचन दे दो।
यह सुनकर सूर्यकांत कुमार उबल गया, रोष में आ गया, आक्रोशपूर्ण स्वर में कहा, हे माताश्री, ये आप क्या कह रही हो? क्या आप होश में हो? आपके मुख से आज ऐसे वचन सुनकर मेरे कान अपवित्र हो गए। आप माँ हो या खूनी हो, पालक हो या घातक हो, हितैषी हो या हिंसक हो, आज आपने मेरे हृदय पर वज्राघात किया है। आप इतनी खुदगर्ज, पातकी, दुष्टा हो, ऐसा तो मैं सोच ही नहीं सकता था। मैं उनकी हत्या कर दूंगी और तुम राज्य को संभालो, ऐसे वचन बोलने से पहले ही आपकी जबान कट क्यों नहीं गई? मैं न ऐसा कभी सोच सकता हूँ, न कह सकता हूँ और ना ही कर सकता हूँ। आज के बाद मैं आपके मुख को भी देखना पसंद नहीं करूँगा। यह मेरा अंतिम फैसला है। इतना कहकर वह झट से निकल गया। अब महारानी सूर्यकांता विचार कर रही है, पति भी बदल गया और पुत्र भी हाथ से निकल गया। मेरी योजना निष्फल सिद्ध हुई। मैंने ऐसा नहीं सोचा था। सूर्यकांत मेरी इस बात को इतना बुरा मानेगा कि कभी मेरा मुख ही नहीं देखेगा। एकाएक उसके हृदय में पिता के प्रति वात्सल्य क्यों जाग उठा? इसका मतलब अब तक की मेरी बातें उसे रुचिकर नहीं लग रही थी। मेरा यह दाव खाली चला गया। मैंने यूं ही अपनी योजना उसके समक्ष रखी। अब मैं चिंतित हूँ। मुख से बात कहकर परवश हो गई हूँ। मेरे हृदय की बात उस तक पहुँच गई है। वह कभी भी यह बात राजा प्रदेशी को कह सकता है। फिर मेरा क्या होगा? सूर्यकांत मेरी इस गुप्त योजना का रहस्य कहीं खोल न दे, उससे पहले ही राजा प्रदेशी का जीवन तमाम करने का महारानी ने पक्का निश्चय कर लिया। इसलिए अब वह मौके की तलाश में है। वह सोच रही है, मुझे इस महल में अब हर क्षण बहुत सजगतापूर्ण रहना है ताकि मैं अपने भावों को साकार करने के लिए अवसर खोज पाऊं। कैसे करूं? कौन सा स्थान ठीक होगा? यदि मैं अपनी योजना को ठीक ढंग से क्रियान्वित नहीं कर पाऊंगी तो मेरा भेद खुल जाएगा, तो फिर मेरा क्या होगा? हालांकि मेरा बर्ताव राजा प्रदेशी के प्रति प्रेमपूर्ण है, इसलिए कहीं से कुछ भनक तो नहीं पड़ सकती। इस व्यवहार की मधुरता के तले ही मुझे अपना प्लान सक्सेस करना होगा।
कौन सा अवसर उचित रहेगा? क्या मैं उनके भोजन को विष मिश्रित कर दूं? क्या उनके वस्त्र पर विष छिड़क दूं? यूं तो राजा किसी पर विश्वास नहीं करते, वे तो भोजन भी दूसरों से चखाकर फिर खाते हैं। मगर अब राजा प्रदेशी धार्मिक बन गए हैं, उनकी जीवनचर्या बदल गई है। धार्मिक व्यक्ति निर्भय होता है, किसी पर शंका नहीं करता। अब राजा को कर्म सिद्धांत पर भरोसा बैठ गया है। राजा प्रदेशी ने केशी स्वामी गुरुदेव को यहाँ तक कहा है, मेरे जीवन में जो दुख आएगा उसे तो मैं वरदान मानूंगा, दुख से दुखी कभी नहीं होऊंगा। इसलिए मैं एक कार्य कर सकती हूँ जिससे किसी को पता भी नहीं लगेगा एवं मेरा काम भी शीघ्र सद जाएगा। मैं उचित मौका देखकर राजा के भोजन में जहर मिला दूंगी। इतना ही नहीं, वस्त्र आभूषण आदि पर भी जहर छिड़क दूंगी। उस दिन का भोजन मैं उन्हें खुद अपने हाथों से कराऊंगी ताकि संदेह की गुंजाइश ही नहीं रहेगी। जैसी चाह वैसी राह के अनुसार जैसा भाव होता है वैसा ही भावावरण भी मिल जाता है। दूसरे ही दिन राजदासी ने पूछा, महारानी जी, कल राजा का बेला है, यानी दो उपवास का पारना है, तो क्या तैयारी करूं? महारानी ने सोच लिया, अवसर स्वयं चलकर मेरे द्वार पर आ गया है। सूर्यकांता महारानी ने फौरन उसे कहा, तुम क्या करोगी? मैं आज खुद अपने हाथों से महाराज को पारना कराऊंगी। पति सेवा पत्नी का धर्म है। यूं महारानी ने प्रातः जल्दी उठकर राजा के पारने की भोजन सामग्री बनाई। योजना के अनुसार उसमें तेज जहर मिला दिया। इतना ही नहीं, भयभीत होकर उसने राजा के वस्त्र अलंकार को भी विषमय कर दिया ताकि निश्चित रूप से राजा का जीवन समाप्त हो ही जाए। राजा प्रदेशी जैसे ही महल में आए, महारानी ने भक्ति भाव जतलाते हुए कहा, आज मेरा जीवन धन्य होगा जो आप मेरे हाथ का बना भोजन खाओगे। राजा प्रदेशी ने आज तक कभी सूर्यकांता महारानी को अविश्वास की नज़र से नहीं देखा था। सच है, सूर्य और चंद्र को लगा हुआ ग्रहण नजर आता है, किंतु मानव हृदय को जब कपट या माया जाल का ग्रहण लग जाए तब उसे कोई भी देख नहीं पाता। वह पाप जब साकार रूप में प्रकट होता है तभी दिखाई देता है। राजा प्रदेशी ने सहज भाव से वस्त्र आभूषण आदि पहने और शांत भाव से आसन पर बैठ गए। अब महारानी सूर्यकांता ऊपरी प्रेम से परोसती गई एवं राजा सहज भाव से पारणा करने लगे। आत्मसाधक राजा प्रदेशी के जीवन में हर क्षण भेद ज्ञान का प्रयोग चलता था। वे अपने को देह के अनंत पुद्गल परमाणुओं से भिन्न जानते हैं, इसीलिए आहार करते हुए उन्हें यह जागृति है। पारने का यह भाव भी कर्म के उदय का परिणाम है। भोजन की यह क्रिया शरीर के द्वारा हो रही है एवं मैं जानने वाला शुद्ध आत्मा हूँ। मैं स्वयं चैतन्य महल हूँ। ज्ञान की खिड़की से जान रहा हूँ। ये खाने की क्रिया बाहर के आंगन में हो रही है जो मुझसे बहुत दूर है। इस भोजन की क्रिया में मैं कहीं भी नहीं हूँ। मैं अपनी ज्ञान सत्ता में ही हूँ। थाली में परोसे हुए भोजन को देखकर उनका आत्मचिंतन जागा। ये पेट भी एक थाली है। एक थाली से दूसरी थाली में भोजन क्रमशः जा रहा है और मैं शुद्ध आत्मा अत्यंत दूर से इस प्रक्रिया को जान रहा हूँ। भोजन को चबाने की क्रिया जब हो रही थी तब भी उन्हें सतत अपने होने का एहसास था कि दो पाटों के बीच में यह अनाज पिसता जा रहा है। ऊपर नीचे के दांत दो पाट की तरह है। मैं इसे जानने वाला हूँ। मैं इसमें कहीं पीसता नहीं। मैं मात्र ज्ञाता हूँ। मैं मात्र जानता हूँ। जानने रूप टिक कर रहता हूँ। जो खाता है वह मैं नहीं, जो जानता है वह मैं हूँ। जो खाता है वह क्षणिक है और मैं त्रिकाल कायम रहने वाला शुद्ध चैतन्य तत्व हूँ। ऐसे भेद विज्ञान के साथ राजा प्रदेशी समतल अवस्था में पारणा कर रहे हैं। राजा प्रदेशी इतना धीरे धीरे खा रहे हैं तो महारानी सूर्यकांता को शंका हो गई, क्या इन्हें भोजन में कुछ गंध आ रही है जिनके कारण वे कुछ अंदर में सोच रहे हैं। कहीं इन्हें मुझ पर शक तो नहीं हो गया। जब राजा का जी मचलाएगा, सिर चकराएगा, शरीर में जलन होगी, तब क्या वे मेरी करतूत पहचान लेंगे? अब मैं क्या करूं?
यहाँ से चली जाऊँ, मैं शोर मचा दूँ, दासियों का नाम लगा दूँ, इत्यादि कुविचार इतनी तेजी से उसके भीतर में चल रहे हैं। इधर राजा प्रदेशी को भोजन करने से पहले, भोजन करते हुए भी यह विचार तक नहीं आया, इस भोजन के कण कण में मेरी मृत्यु छिपी है। वे सच्चे धार्मिक हैं, आत्मस्थित है, कर्मवादी है। उन्होंने अपने जीवन का लक्ष्य शांति, आत्मभाव, समता को बनाया है। तथापि जो बाहर में विष मिश्रित भोजन लिया जा रहा है, उसका परिणाम भी तो आना ही था। भोजन करते ही राजा प्रदेशी के आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा, सिर चकराने लगा, टांगे लड़खड़ाने लगी। आखिर वह राजा था। उसे समझने में तनिक भी देर नहीं लगी। ये विश्वासघात महारानी ने किया है। वस्तुतः साधना करना तो आसान है, किंतु साधना में धैर्य, स्थिरता और आत्म जागृति की पराकाष्ठा रखना अत्यंत कठिन काम है। महाज्ञानी केशी मुनि के समागम ने राजा प्रदेशी को नास्तिक से आस्तिक, दानव से मानव और मानव से आत्मस्थ होने की कला सिखा दी थी। इसीलिए वे अंत तक रमणीक ही बने रहेंगे।